नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है एक इंसान अपने पूरे जीवन काल में कितने घंटे सोता है? आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक इंसान अपने पूरे जीवन काल का 30% सोने में बिताता है. उसी तरह एक बिल्ली जो कि अपने पूरे जीवन काल में आदा जीवन सर्फ सोने में बिताती है उसी तरह दर्थी पर रहने वाले आने जीव कैसे सोते हैं और एक दिन में कितना घंटा सोते हैं और अपने पूरे जीवनकाल में कितना सोते हैं इसी बात का पता लगाने के लिए आज हम आपके लिए लाएं हैं ये वीडियो तो पूरी इंट्रिस्टिंग इंफॉर्मेशन जानने के लिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं वेलकम टू स्मार्ट एंफो सी ओर्टर्स ये जानवर सी ओसन पैसफिक में रहते हैं ये जानवर दिखने में वेहादी क्यूट होते हैं और ये अपनी पूरी जुन्दगी पानी में तैरते वे ही गजार देते हैं ये जानवर अक्सर जुन्द में ही पाए जाते हैं अगर बात करें ये जानवर सोते कैसे हैं तो ये जानवर अपने शरीर को लटकर पानी की सता पर सोते हैं सबसे अनुकी बात ये है कि ये जानवर सोते वक्त अपने साथियों का हाथ पकड़ कर सोते हैं इनको इस बात का डर रहता है कि कहीं पानी की तेज लहर इने अपने साथ बहाना ले जाए। इसलिए यह जानवर अपने बच्चों को अपने पेट पर रख कर और अपने साथ ही का हाथ पकड़ कर सोते हैं। जानकारी के लिए बता दें तो यह जानवर 24 गंटे में सर्फ 30 मिनट ही सोते हैं। ऑक्टोपस समुद्र में रहने वाला एक जीव है जोकि जग्यासाओं से भरा हुआ है। इस जीव को सोते हुए बहुती कम लोगों ने देखा है। परंतु जिस ने भी देखा है वा इसे सोता हुआ देखकर आश्टर ये चकत रह गए। क्योंकि अजीव सोते वाक्त अपनी पूरी तवचा के रंग को बदलता रहता है। चूर्टकरतां का कहना है की जीव अपने तवचा का रंग इसलिए बदल पाता है क्योंकि सूने के दौरान या नीद में कई सारे सपने देखता है और सपने के मताबिक ही अपने तवचा का रंग बदलता है। अगर आक्टोपस का तवचा का रंग काला है, तो वह जरूर अपने सपने में काली चक्तान के पास गूम रहा होता है जिराफ दुनिया का सबसे लंबा कहा जाने वाला जानवर जिराफ है या जानवर बहुत शांत सोभाव का होता है जिराफ अपने भारी भर कम शरीर के कारण देखने में बेहदी आलसी लगता है। अपने लंबे कत के मताबिक और भारी शरीर के कारण सभी को यही लगता है कि यह जानवर अपना अधिक समय सोने में वैतीत करता होगा। परन्तु ऐसा नहीं है। जराफ 24 गंटे में सर्फ 2- तीन घंटे ही सोता है क्योंकि नीद में यह जानवर बेहदी बेचायन होता है। नीद के कारण जिराफ को लगता है कि कहीं से कोई शेर आकर उस पर हमला कर देगा और उसका शिकार कर लेगा। जिसके कारण यह जानवर कम खाता है और कम सोता है। फ्लैमिंगो इस पक्षी अपने शिकार के लिए कई घंटों एक पैर के सारे खड़ी रहती है परंतु सबसे चौका देने वाली बात या है कि ये पक्षी सोने के दौरान भी अपने एक पैर पर खड़ी ही रहती है फैग्यारी को का मानना है कि दोनों पैर पर खड़े होने पर इन पक्षियों के पैर जादा एक्टिव हो जाते हैं जबकि एक पैर पर खड़ा होने पर पूरी ताकत सर्फ एक पैर पर नहीं लगती है इसके साथ ये एक पैर पर खड़े होने से इन पक्षियों को गर्मी भी मैसूस होती है ऐसा इसलिए क्योंकि इनके शुरीर का जारतर हिस्सा जमीन के संपर्क में नहीं होता वेल पानी में कई ऐसी रहसमई चीजे हैं जिसके बारे में हम सभी जानने के लिए बेताब हैं उनी चीजों में से एक है वेल जिहां और इसका सोना वेल जो दुनिया की सबसे बड़ा जीव है या जीव समुद्र की गहराईयों में पाय जाता है वेल समुदर की business में बिलकुल सीधे होकर सोते हैं और सोते वक्त इनके श्रीर में कोई भी हलचल नहीं होती सोते समय इनका दूसरा मस्तक्स हमेशा active रहता है क्योंकि ये सोने के साथ यी बेहत चौकन न रहते हैं क्योंकि हमेशा इन पर हमला होने का खतरा बना रहता है। इसलिए जब यह सोते हैं तो अपना एक मस्तक्स अक्टिव रखते हैं। जब एक मस्तक्स उनका ठक जाता है तो यह दूसरे मस्तक्स को अक्टिव कर लेते हैं। वेल सांस लेने के लिए अक्सर पानी की सता पर आते हैं और इसलिए जीव अपना मूँ पानी के सर्फिस की तरफ रखते हैं ये पक्षी समुदर तल के नजदी की शेत्रों में पाए जाते हैं इन पक्षीं की सबसे खास बात यह है कि या अउड़ने के दORान अपने भोजन तथा सोने के खरियाएं कर लिती हैं ये पक्षी हमेशा आकाश में उड़ते ही रहते हैं ये सिर्फ जमीन पर अपने अंड़े देने के मकस्त से ही नीचे आते हैं ये पक्षी उड़ते उड़ते काई किलोमेटर तक के समदर की दूरी पार कर लेते हैं। पार करने के दौरान ये पक्षी नीचे गरते हैं तो उनकी मौत पक्की है। क्योंकि इन पक्षियों को तेहरना नहीं आता। वेग्यानिकों का मानना है कि ये पक्षी उड़ते समय प में सोता है और रात में अपने श्रिखार के लिए बाहर निकलता है उलू का चेहरा देखकर यही लगता है कि अबेहदी आलसी होंगे परंतु ऐसा नहीं है या जीव पूरे 24 गंटे में सर्फ कुछी पल की जबकी लेते हैं उलू अपनी नींद पूरी करने के लिए किसी भी पेड़ पर बैठे-बैठे सो जाते हैं परंतु उलू के बच्चे ऐसा नहीं कर पाते क्योंकि उस वक्त उनके सरीर का वजन काफी ज्यादा होता है जिसके वज़़से बैट कर सो नहीं सकते इसलिए वाजमीन पर पसर कर सुजाते हैं बिल्कुल इंसान की तरह तो दोस्तों कैसी लगी है इंफॉर्मेटिव वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए बंदिमात्रम भारत माता की जाए